उन्नीस अप्रैल के श्रीधर में आपका स्वागत है। परमात्मा के वरदान में आज कहा गया है कि संगठन में रहते सबके स्नेही बनते, बुद्धि का सहारा एक बाप को बनाने वाले कर्मयोगी भव। कोई कोई बच्चे संगठन में रहे स्नेही बनने के बजाय न्यारे बन जाते हैं, मतलब कि संगठन में आते हैं और लोगों से आपस में बातचीत करते हैं, लेकिन थोड़ा दूर दूर अपने आप को अलूफ रखते हैं, डरते हैं कि कहीं फंस ना जाएं, कि बहुत ज़्यादा क्लोज ना हो जाएं किसी के साथ में, डर लगता है इनको। इससे तो दूर रहना ठीक है, क्योंकि अगर ज़्यादा क्लोज आएंगे तो अंदर की गहरी गहरी बातें होंगी, लोग पता करेंगे एक दूसरे के बारे में, टेकन फॉर ग्रांटेड हो सकता है, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें सोचना शुरू करते हैं। लेकिन नहीं, इक्कीस जन्म परिवार में रहना है, ये जो परिवार है इनके साथ में रहना है। अगर डर कर किनारा करेंगे तो यह भी कर्म संन्यासी के संस्कार हुए कि पता नहीं दीदी क्या सोचेंगे मेरे बारे में, पता नहीं वो भाई बहन क्या सोचते हैं मेरे भाई में, पता नहीं कहीं मेरी कमी कमज़ोरी ना देख लें वो कि मेरे अंदर ये कमज़ोरी है। तो परमात्मा कहते हैं ये तो परिवार है ना, कर्म योगी बनना है, कर्म संन्यासी नहीं कि दूर हो गए लोगों से। कर्म संन्यासी नहीं, संगठन में रहो, सबके स्नेही बनो, लेकिन बुद्धि का सहारा एक बाप हो। तो सबके साथ स्नेही रहो, उनकी बातें सुनो, अगर वो कुछ उल्टा सीधा भी बोल देते हैं तो चुपचाप रहो, अगर कुछ गलत बोलते हैं तो फेस करो प्यार से और परिवार जैसे रहो। और लेकिन ये ना भूल जाओ कि सहारा कौन है, एक बाप है, वो लोग नहीं है, वो आत्माएं नहीं है। बुद्धि को कोई आत्मा का साथ, गुण व कोई विशेषता आकर्षित ना करे, इंपॉर्टेंट, यही तरीका है परमात्मा से जुड़ने का। बुद्धि को कोई आत्मा का साथ, गुण, उस आत्मा का गुण व कोई विशेषता आकर्षित ना करे कि ये भाई कितना अच्छा है, ये बहन कितना अच्छा बोलती है, कितना अच्छा है, ये अगर चीज़ करती है अगर आपको, इसका मतलब बाप को सहारा नहीं बनाया, अपने आप ने उनको सहारा बना दिया है, क्योंकि वो लिमिटेड है और बाप क्या है, अनलिमिटेड। आकर्षित ना करे तब कहेंगे कर्मयोगी पवित्र आत्मा। देखो औरों के साथ में अगर आकर्षण होता किसी आत्मा के साथ में कि यार इसके इतने गुण इतने अच्छे हैं, इतना अच्छा बोलती है, इतना सुंदर इसने कहा, अरे वाह इसके अंदर ये गुण है, वो, वो मिला कहाँ से है, किसने दिया है, उसको ना भूल जाओ, नहीं तो क्या पवित्रता नहीं रहेगी, अपवित्रता आएगी। किसी और आत्मा के साथ में आकर्षण होना उसके गुणों के कारण वो अपवित्रता है। omshanti.